ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको पुत्रदा एकादशी का महोपाय बताने जा रहा हूँ। श्रावण मास का महीना और सावन मास के शुक्ल पक्ष की यह एकादशी पुत्रदा एकादशी। इस बार पुत्रदा एकादशी पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों का दिन एक ही दिन है, यानी सोमवार के दिन पुत्रदा एकादशी का होना बहुत ही बड़ा योग माना जाता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति इस दिन भगवान शिव की पूजा करते हैं, शिवलिंग पर पंचामृत अर्पण करते हैं, शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होती है। धन बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है, शरीर स्वस्थ रहता है और साथ ही पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। सावन मास का महीना भगवान शिव और माता पार्वती का प्रिय महीना है। दोस्तों, भगवान शिव बेहद ही प्रसन्न रहते हैं श्रावण मास में। छोटे छोटे से उपाय इनका विशेष लाभ मिलता है। अगर सोमवार के दिन पुत्रदा एकादशी पड़ जाती है तो समझ लीजिए कि आपकी पुत्र की मनोकामना जरूर पूरी होगी। सबसे पहले इस दिन भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। उसके बाद भगवान शिव जी को पुष्प, बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि चीजें अर्पण करें। सोमवार का दिन है, पुत्रदा एकादशी है, तो इसलिए चावल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सोमवार के दिन चावल बहुत ही शुभ रहते हैं, लेकिन इस दिन एकादशी पड़ रही है तो भगवान शिव को आपको चावल नहीं चढ़ाने, व्रत वाले चावल आप चढ़ा सकते हैं। इस दिन भगवान को गुड़, समीपत्र, बेलपत्र, भांग की पत्तियां, ये चीजें अर्पण करें। साथ ही दीपक जलाएं चौमुखी और उसमें दो लौंग डाल दें। उसके बाद लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं, भगवान कृष्ण को स्नान कराएं। उसके बाद उनको आसन पर विराजमान करें, वस्त्र पहनाएं। तुलसी पत्र, भगवान को तुलसी पत्र जरूर अर्पण करना है। तुलसी पत्र अर्पण करते समय आपको अपनी मनोकामना बोली है कि हे प्रभु, हे गोविंद, हे माधव, आप हमारी पूजा को स्वीकार करें। फिर आपको भगवान के सामने केले का फल अर्पण कर देना है। अगर कमल पुष्प मिलता है तो भगवान को अर्पण करें, नहीं तो आप कोई भी पुष्प अर्पण कर सकते हैं। उसके बाद भगवान के सामने दीपक जलाएं और फिर पुत्रदा एकादशी की कथा का श्रवण करें। पुत्रदा एकादशी की कथा का श्रवण करते समय आपको संकल्प जरूर करना है कि प्रभु मेरी पुत्र की मनोकामना पूरी करें, मैं पुत्र प्राप्ति के लिए व्रत रख रहा हूँ। उसके बाद भगवान को केले का फल अर्पण करें, गाय का दूध अर्पण करें, इन चीज़ों से भोग लगाएं और ये चीज़ आपको खानी भी चाहिए। रात को प्रदोष काल में भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जलाएं और भगवान विष्णु के सामने चौमुखी दीपक जरूर जलाएं। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं। इन उपाय को करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी और पुत्र प्राप्ति के योग बन जाएंगे। श्रावण मास का यह पर्व बहुत बड़ा पर्व है और श्रावण मास का लास्ट सोमवार है, तो इस दिन जिन्होंने सोमवार के व्रत रखे हैं वह इस दिन उद्यापन भी करें तो चूरमे का भोग भगवान शिव को लगा सकते हैं, खीर का भोग लगा सकते हैं, इससे आपको आशीर्वाद मिलेगा।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें।